नमस्कार स्वागत है आप सभी का एजुकेशन आफ आयरवेदा में आज का जो टॉपिक है बहुत ही जादे इंट्रेस्टिंग होने वाला है और बहुत ही जादे इंपोर्टेंट टॉपिक है क्योंकि आज हम जानेंगे कि जो भी और शदियां है उनका वर्गिकरण किस आध और बहुत सारे एक्जाम में इस पर क्वेस्टन भी किये गया है कि जो और शदियों के जो वर्गिकरण है उनका किस आधार पर वर्गिकरण किया गया कौन-कौन सी और वर्ग है और उसको किस तरह से हम संस्कृत में उसको लिखते हैं और उसका एक्स्प्लेनेशन मैं आप पेपर है उनका सौल बचाहिए हमें नोट्स चाहिए जो प्रीवियस जो एक्जाम हुए है उनके पेपर के जो आंसर है वो आप कराईए तो सारी चीजे पॉसीबल नहीं है लेकिन मैं कोशिस यह कर रहा हूं कि एक पीडियाफ प्रॉपर पीडियाफ आपको आंसर सीट की बना करके और टेलिग्राम जो चैनल है मेरा उसमें आपको दे दूँ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी टेलिग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा तो आप टेलिग्राम से जुड़ जाईए और वहां से आप मेरा जो प्रस्टनल नंबर है उस पे आप वाटसप कर द हैं और शदियों का मतलब ये जो जो आयरवेदिक जिवेद्ण और किस आधार पर किया गया है और उनकी परिभासा हमेशा में पूछा जाता है बहुत आएस या जिनका नाम बस दे दिया जाता है और उसका परिभासा आप हो गया चतुरबीज हो गया त्रिकटू हो गया तो इस तरह के जो और शदीद है उनका नाम आपको दे दिया जाता है और उसके बारे में पूछा जाता है डीटेल में कि अगर चतुरबीज है तो उसको हम चतुरबीज क्यों बोलते हैं क्या क्या चीज़े उसमें involved होती है इस तरह के question पूछा जाते हैं तो उसी से related आज का जो topic है मैं आज आपको बताने वाला हूँ तो सबसे पहले मैंने सारी चीज़े आपके सुमिधा के लिए mention कर दिया हुआ है कि जैसे आप class अगर कर रहे होग लिए आपको जब तक आप bell icon दबा करके notification और नहीं करोगे तो आपको डेली जो वीडियो आ रही है वह उसकी update आपको नहीं मिलेगी तो आप बहुत सारी चीज़े जो है आप मिस कर दोगे आपको नहीं मिल पाएगी bell icon है दबा दिजे ताकि आपका ही फायदा हो तो यहां आपको समझा देता हूं कि आज मैं चार तरह के ओशदियों के उपर discussion करने वाला हूं जिसका वरगी करण आईरवेद में कुछ आईरवेद आईरवेद में वरगी करण कुछ इस तरह से किया हुआ है जैसा कि आपको मैं यहां पर दिखा पा रहा हूं जो सबसे पहली जो औ तरी आगर mim चैवरी कि परिभारशते हैं तो बाता है नचिंद आपको तरह को इसे पहले जान लेते हैं अज हुआ शुआ को सब्सक्रिफत। सरुक और उखने के लिए अब आफ इसको चार्वाजा करणे सादिंदे भी आखेक लिए हैंला तो त्रिफला को स्ल्सक्रित में स्लोग के रूप में लिखा हुआ है। पत्या विभीतात्री नाम-फलैस्य त्रिफला समय फल त्रिकम्य च त्रिफला सावरा च प्रकृतिता तो मतलब यह हुआ कि जो विभीतक है। हरण है अम्ला है इन सब को का फळ क लेकर मतलब फल की तवचा उपर का फॉपर का घुन ठावक को सामान य जो सामान रूप ह्या सम्भाग में ले अब साम्ट कोर्कतर है और उसको एक साथ एकतर करकर जो इस बात को गलत प्रूफ करता है जैसे आचार श्रिंगर धर्क जो हैं उनके अनुसार अगर देखेंगे तो उन्होंने कहा है एका हरित की क्योंकि बहुत सारे जो त्रिफला में अगर परिभासा अगर देखेंगे तो यहां पर डिरेक्ली इस स्लोक का डिरेक्ली अर्थी यहीं हो जाता है आप देख सकते हो फिर एक बार बार में बता दूँ पत्या विभी धार्त्री नाम स्यात्ति रफ्ला समय फलत्रिकम, फलत्रिकम, चट्रिफला, शावरा, चट्रकिर्टिता, तो मतलब यह है कि जो बिभीतक है, आमला है, हरण है, इन सभी फलो का त्वक ले करके, मतलब गुदा ले करके, उनको सम्भाग में कूट पीस करके, अगर एक साथ रख लेते हैं, तो उसको हम त्रिफला कह यहां पर इसका सामाने सा मतलब यही है संभाग बताया गया है लेकिन आचारे श्रिंगर्धर जो है उन्होंने इस चीज को गलत कहा है और उन्होंने अपनी परिभासा इस तरह से दी हुई है एका हरित की योज्या दोच योज्यो विभीत को चत्वार मलाकन वेवं त्रिफलेसा प्रकृतिता मतलब यह है कि एक भाग हरित की योज्या दो मतलब की दो भाग आपका विभीतक होना चाहिए और चत्वार मलाकन वेवं मतलब की चोथा जो भाग है वो आवला का होना चाहि सब को एक साथ ले करके कूट देना है कूट पीस करके एक चूंड तयार करना है उशी को हम क्या कहते हैं त्रिफला आईरवेद में त्रिफला कहा गया है तो दो तरह की परिभासा आपको मिल गई एक में आपको बताया गया संभाग लेना है जो की एक तरह से इसका खंडन किय और इन्हों ने अपना परिभासा दिया जिसमें एक अनुपात दो अनुपात और चार अनुपात बताया गया है जिसमें त्रिफला का जो चूर्ण है इस तरह से बनते तरह की परिभासा हो गई त्रिफला की उसी तरह से जो अगली और शदिया उसको देखेंगे तो नाम है त्रिकटू, त्रिकटू से ही directly मतलब यह हो जारा, अगर त्रिकटू को अगर सामाने भासा में अगर आप कहेंगे, तो आप यह कह सकते हैं कि तीन ऐसी और सदियां, जिनका स्वाद कैसा हो, कडवा हो, तो उसको हम कहेंगे त्रिकटू, मतलब की कडवा हाट इस तरह से, जैस मतलब यह कि पिपली मरिच सोट, सुनके मतलब सोट, त्रिविस्ट रयूषड मुच्यते, मतलब की कीनों की समान मात्रा ले करके, इनको एक शात्र मिला लेना है, चूल्ण बना लेना है, तो उसी को हम क्या कहते हैं, त्रिकटू कहते हैं, तो अगर आप एक्जाम में अगर question ऐसे आता है, और आप इस तरह से slow click करके, और उसका मतलब नीचे अर्थ जो है, दर्सा देते हैं, तो आपको पूरा mark मिल जाएगा, अगर इस तरह से आता है, तो आप लिख सकते हैं, उसी तरह से next जो आउशदिय वो है, त्रिमद जिसको बोलते हैं, तो त्रिमद में है म मुस्तकम, चित्रकम, विडंकच, त्रिमद, शमुदा, हिर्दत, मतलब इस स्लो का अगर अर्थ कहेंगे, तो मुस्तकम नागर मोथा को संस्कृत में मुस्तकम कहा जाता है, चित्रकम मतलब चित्रक मूल जिसको चित्रक की औशदी होती है, और विडंग चंग मतलब लेगा मार्केट में त्रिकटू भी मिलेगा त्रिफळा भी मिलेगा तो इसी तरह से इन ऑशदिओं का प्रयोग करकी यह दबाया की जinking न के रूप में आपको बताया जाने वसी तरह से जिसको चतुरी में मतलब आपको डार्कली मतलब समझ जरये मदलती चार तरह के जो भीज हैं इनको कूटपीश करके मिला करके चूड तैयार किया जाते हैं जिसको चतुरुबीज की कैटगरी में रखते हैं तो चतुरुबीज का अगर स्लोक देखेंगे तो लिखा हुआ है मेथिका चंद्रसूरश्व काल अजाजी यवानिका एतच्यूस्ट मतलब यह मेथि का मतलब मेथि और चंद्रसूर जिसको बहते हैं यह भी और कालजाजी को मंग्रेल बोला जाता है और यवानिका मतलब अजवाइन है तो यह चार तरह के बीज हैं चारों को एक साथ मिला करके और कूट पीश करके जो पदार्त जो चूलन तयार होता है उसी हम क्या कहते हैं चत्र बीज कहते हैं तो इससे इस तरह शसदी बनाए जती है एक रही अगुषगत हैं चार अजवाइन और मंग्रेयल है तो इन चारों बीजों को एक साथ रखने को ही हम क्या कहते हैं चतुर बीज कहते हैं तो और शदियों के वर्गिक्रित और शदियों की परिभासा में यह चार तरह की और शदिया मैंने आप सभी के सामने रख दिया अभी इसके अलावा भी बहुत शारी और शदिया जिसमें मैं और पांसे च्छे और शदियों को आप सभी के सामने रखने वाला हूँ बताने वाला हूँ जो कि next पार्ट में आपको दूँगा तो अगला पार्ट देखने के लिए आप चैनल पे बने रहे हैं जिसमें आपको वरगीकृत और शदियों की स्रेडी में जो चैनल पे बने रहे एगा जो चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और जिनोहोंने बेल आईकों अगर आप हमसे जुड़े उए हो और वीडियों अगर नहीं देखते हो तो आप चैनल से जुड़े हो तो वीडियो देखिए नोटिफिकेशन बेल आईकोन आन कर लिजे जिसे आपको डेली अपडेट जो है वीडियो की मिलती रहेगी आप कमेंट कीजिए और जो अभी तक टेलिग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं वो चैनल से जुड़ जाएए ता वहां पर मैंने अपना नंबर भी शेयर किया हुए आप वहां से टेक्स्ट करके अपनी जो भी समस्य आप हमसे कह सकते हो और ज्यादेतर कोशिस आप यह कीजिए कि कमेंट कीजिए क्योंकि कमेंट में डिरेक्ली आपको जो भी चीज़ा पूछते हो उसका तुरंत आपको जाताए मिल जाता तो अगर आप कमेंट करते हो तो मुझे यह पता चलता है कि निहीं आप जानने के चुक हो आपको यह चीज़ा जाननी है तो मैं बताने का भी कोशिस करते रहता हूं तो कमेंट कीजे वीडियो अगर अच्छी लगति तो लाइक कीजिए दूसरों तक पह झाल